हेलो फ्रेंड्स मेनो कुमावत किचन एक्सपर्ट में आपका स्वागत है आज पर आपको बताने जा रही हो तिल के लड्डू जिसके लिए हमें जिन चीजों की जोट पड़ेगी वो है घुड़ पचास ग्राम तिल सिखेवे 100 ग्राम नजल का बुरा 50 ग्राम 5-10 पदाम जो हमने तोड़के रखी है गी एक चमच काजू 4-5 किश्मिश 20-25 और एक चमच गॉन अब हम सबसे पहले गैस ओंद सर्ट और गी मेटमे जीश में अब हमले हो फ्राइ देंगे परजीन आणिश्मिशा爾 फ्राइ के निकाल देंगे यहां घी गरभ हो गया है यहां परज़िक के प्रज़द बॉड़ जीए हद के इसमें पुद़धै जो हमारे बचावा जो घी है उसके अंदर हम यह हमारे गुड़ को मेल्ट करेंगे हाली मेल्ट ही करना है मेल्ट करने के बाद हमें फ्लेम बंद कर देनी है यह हमारा गुड मेल्ट हो गया है और हमने फ्लेम बंद कर दिया है अब हम इसे एक बाउर में निकाल लेंगे इस तरह से अब हम मिक्से में जो हमारी तिल है इनको डालके इनको हाफ क्वेश्च करेंगे एकदम बारिक नहीं पीशना है इनको हलका दर्गरा ही रख रहा है यह हमारी मिक्से में हमने तिल को दर्दरा पीश किया है यह देखे इस तरह से यह आधे साबुता आधे हमने क्वेश्च कर लिए है इस तरह से अब हम इसमें इसको गुड के अंदर ही मिक्स कर देंगे जो गुड हमने महल किया था यह हमने गॉन जो फ्राई किया थे यह गॉन और यह किश्मिश इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से को इसको हाध कीशा है युदा जरस अंहुक्स समय कर लेंगे देखी हिग का िर्णाखता ी दाक्रवान भूक का सबस्क्राइब कषए हम इस्तुरा हम जर्क हम हाध से नियुक्षा भूक्स धुद्धा लडू बना लेंगे यह हमारी किल्के लडू तैयार है इसमें हमने गॉन्द मिक्स किया एक्स्टा में जो सर्दियों का सीजन चल रहा है उसके लिए बहुत ही अच्छा है और जो गॉन्द है वो केलिशियम का बहुत बड़ा स्रोत है तो बच्चों के लिए बहुत ही हल्दी है तो आप इसे घर में जरूर प्राइब करिए अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें थैंक यू